नमस्कार, मैं मिस Kanaklata jha आज कक्षा सात के लिए निबंध का एक बहुत बेहतर और बहुत अच्छा विषय लेकर आई हूँ। अभी सारे त्योहार जो हैं वो हमारे मुख्य मुख्य जितने त्योहार हैं वो बीत चुके हैं। अभी जो एक मुख्य और त्योहार हमारे भारत में जो हम बहुत हर्षोल्लास से मनाते हैं वो एक बहुत ही अच्छा त्योहार है holi। रंगों का त्योहार है। एक ऐसा उत्सव जिसमें सभी रंग एक साथ एकजुट होकर आपको दिखेगा। और holi एक ऐसा त्योहार है जो सभी धर्म, सभी जाति, सभी समुदाय के लोग जो हैं वो खेलते हैं। और ये कहीं ना कहीं एक प्रतीक है कि हम अलग-अलग होकर भी हम सब एक हैं। आइए हम पढ़ते हैं holi। Bharat में holi एक धार्मिक एवं सामाजिक पर्व माना जाता है। रंगों का त्योहार जीवन में रंग भर देता है। यह त्योहार फागुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। अगले दिन सुबह फाग खेला जाता है। ऐसा माना जाता है कि हिरण्यकश्यप की बहन होलिका प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर आग में बैठ गई। होलिका को वरदान मिला था कि अग्नि उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वरदान का भी जब दुरुपयोग हो तो वह श्राप में परिवर्तित हो जाता है। जब आग लगाई गई तो होलिका जल गई और प्रहलाद सकुशल बच गया। प्रहलाद के बचने की खुशी में अगले दिन रंगों की फुहार से उत्सव मनाया गया। कहा जाता है तब से ही holi का त्योहार धूमधाम से मनाया जाता है। holi के त्योहार मनाने के पीछे एक ये बहुत खूबसूरत सी एक कहानी है। अगर आप किसी का बुरा चाहोगे, अगर आप किसी का बुरा करना चाहोगे, किसी के साथ बुरा करोगे, तो अगर आपको उस बुरा करने की परमिशन भी आपको है या आपको वरदान मिला हुआ है, आपको सहमति मिली हुई है, उसके बावजूद वो कहीं ना कहीं आपके लिए श्राप ही बन जाएगा। क्योंकि जो दूसरों का भला करता है, कहते हैं ना, जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो खुद उसमें गिरता है। तो जो, जो दूसरों के लिए बुरा सोचता है, बुरा करता है, स्वयं उसके साथ वो बुरा, वो गलत होता है। इसका दूसरा कारण नई फसल से भी जुड़ा है। भारत एक कृषि कृषि प्रधान देश है। आप लोग सबको ही जानते हो, भारत में कृषि जो है वो एक मुख्य पेशा माना जाता है। अगर भारत के किसान ना हो तो हम जो है वो भोजन के अभाव में ही मर जाएंगे, अपने प्राणों को त्याग देंगे। अतः इसके विभिन्न त्योहार किसी न किसी रूप से किसान की खुशियों से संबद्ध हैं। चैत्र मास में गेहूं, चने की नई फसल तैयार हो जाती है। फसल की डालियां सहित आग में भूनकर खाया जाता है। चने के भुने हुए दोनों को ही दोनों को भी होलिका कहा जाता है।
चना का के भुने हुए जो दाने हैं उनको भी होलिका कहकर पुकारा जाता है। भागवत पुराण में श्री कृष्ण और गोपी, गोप गोपियाओं का होली खेलने का वर्णन विस्तार से मिलता है। इस दिन सभी भेदभाव भूलकर रंगों में सराबोर हो जाते हैं। होलिका दहन में बुराइयों और ईर्ष्या भाव आदि को भुलाकर लोग एक दूसरे को गले से गले मिलते हैं। यह परस्पर भाईचारे का त्यौहार है। हम तीन मुख्य बिंदु यहाँ अभी तक देख पाए हैं। पहला कि हमारी जो पुरानी लोक कथा है हिरण्यकश्यप वाली, दूसरा जो फसल से जुड़ी हुई है, तीसरा श्री कृष्ण से जुड़ी हुई है। कहने का मतलब ये जो मुख्य रूप से हमारे लिए क्यों होता है, क्योंकि हम जो है भाईचारे, भाईचारा जो है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इस तरह के त्यौहार हमारे भीतर के उस भाईचारे को जगाता है, हमारे भीतर की उस एकता को जगाता है जो हमारे एक दूसरे को हमें गले लगाने का मौका देता है। कभी-कभी होली की आड़ में कुछ लोग बुरी भावना से कीचड़ उछालते हैं, रंगों से कुछ हानिकारक पदार्थ मिलाकर गुब्बारा मारकर होली खेलते हैं। इन छोटी बातों से ऊपर उठना चाहिए, त्यौहार का भरपूर आनंद लेना चाहिए। जिस प्रकार होली में सब रंग मिलकर एक हो जाते हैं, उसी प्रकार जात पात और ऊंच नीच के भेदभाव को मिटाकर सबको एक हो जाना चाहिए। होली शांति और सद्भाव का त्यौहार है। आप होली में सिर्फ वो जो छोटी छोटी हम कई बार गंदी हरकतें करते हैं, वो सब अगर हम उन सबसे हमें ऊपर उठ जाना चाहिए, वो सब अगर हम छोड़ दें तो होली सच में एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार है और इसे हम सबको मिलजुल कर मनाना चाहिए। धन्यवाद।